हेलो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं ELECTROSTATICS and COULOMB'S LAW in ELECTROSTATICS। Okay, तो let's start. What is ELECTROSTATICS? हम लोग बात करेंगे बच्चों ELECTROSTATICS क्या है, इस पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। ठीक है, तो let us see what is ELECTROSTATICS। Okay, तो ELECTROSTATICS जो वर्ड है बच्चों, ये दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है, that is electro plus statics. Okay, तो इलेक्ट्रो का मतलब होता है बच्चों चार्ज से, एंड स्टैटिक का मतलब है एट रेस्ट से। ओके, तो एट रेस्ट मीन्स हम कह सकते हैं कि that branch of physics which deals with charge at rest and its different properties is called ELECTROSTATICS, that is known as ELECTROSTATICS। इसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, ELECTROSTATICS कहते हैं। तो हम इसे डिफाइन कैसे करते हैं? Thus the branch of physics which deals with charge at rest and its different applications is called ELECTROSTATICS, is called ELECTROSTATICS। उसे हम लोग क्या कह लेते हैं, ELECTROSTATICS कह लेते हैं। <coughs> सॉरी, तो ELECTROSTATICS कहलाता है। गॉट दिस। अब इसमें एट रेस्ट क्या होता है हम सभी जानते हैं कि when it doesn't change its position with respect to surrounding with the passage of time. अब हम बात करेंगे यहाँ पर बच्चों की चार्ज क्या होता है। क्लियर है? तो ध्यान देना, लेट अस सी चार्ज क्या है। तो हम कह सकते हैं charge is, it is associated with mass, यानी कि मास के साथ चार्ज भी एसोसिएट करता है। गॉट दिस। और बच्चों ध्यान देना है, चार्ज को हम लोग कैपिटल क्यू या स्मॉल क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, and it is a scalar quantity. ये कैसी क्वांटिटी बच्चों? This is a scalar quantity. Got this. और दूसरी बात यहाँ पे ध्यान देना है, ये जो चार्ज है बच्चों ये दो तरह का होता है, चार्ज इज ऑफ टू टाइप्स। एक होता है पॉजिटिव चार्ज। क्या है बच्चों? Positive charge. पॉजिटिव चार्ज का मतलब होता है लैक ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, या फिर कह सकते हैं डेफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और निगेटिव चार्ज, इसका मतलब होता है एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या फिर एफिशिएंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी कहा जा सकता है। गॉट this बच्चों? तो ये आपको समझ में आता है कि चार्ज दो तरह का है, पॉजिटिव और निगेटिव, और इसका नॉमेनक्लेचर सबसे पहले किया साइंटिस्ट बेंजामिन फ्रैंकलिन ने। ओके, तो ये बात समझ में आ जाती है। क्लियर है? कोई कंफ्यूजन यहाँ तक? तो ये तो बात समझ में आती है कि चार्ज क्या होता है। और ये जो ई है ना, इसे हम लोग फंडामेंटल चार्ज या इलेक्ट्रॉनिक चार्ज कहते हैं। तो ई को हम लोग कहते हैं बच्चों फंडामेंटल, फंडामेंटल या फिर बेसिक, या फिर इसी को कहा जाता है एलिमेंट्री, एलिमेंट्री चार्ज। ओके बच्चों, और ध्यान रखना है इसकी जो वैल्यू है that is one point six into ten power minus nineteen coulomb. ये कितना होता है बच्चों? One point six into ten power minus nineteen coulomb होता है। गॉट this? तो ये बात आपको समझ में आ जाती है। क्लियर है बच्चों? अब हम यहाँ पर यूनिट्स की बात कर लेते हैं चार्ज की कुछ। तो हम बात करते हैं बच्चों यूनिट ऑफ चार्ज। तो चार्ज की जो यूनिट है वो एम के एस सिस्टम में होता है बच्चों कूलाम। क्या होता है? कूलाम, और इसे हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, कूलाम सी से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, few other units are, other units are milli coulomb, एक मिली कूलम में ten to power minus three coulomb, फिर हो जाता है micro coulomb ten to the power minus six coulomb. यहीं पर आगे हम बात कर लेते हैं nano coulomb ten to power minus nine coulomb. फिर हम बात कर लेते हैं माइक्रो माइक्रो कूलम <clears throat> या फिर इसी को कहा जाता है pico coulomb, that is ten power minus twelve coulomb. Got this? तो ये न्यूमेरिकल में काम आता है। This is mutual relationship of different units of charges. Clear है बच्चों? तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। Got this? So this is the way how we deal with these system of. Okay बच्चों, तो these are the different units of charges which will be helpful in numerical. Got this? तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम बात करते हैं बच्चों प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज की। किसकी बात करते हैं? Properties of charge. तो let's see properties of charge में बच्चों सबसे पहले प्रॉपर्टी की हम बात करते हैं, फर्स्ट प्रॉपर्टी पी वन, ठीक है, that is quantization of charge. क्या है बच्चों? क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, या फिर इसी को एटॉमिसिटी ऑफ चार्ज कहते हैं। तो ध्यान देना है, according to this किसी भी बॉडी पर जो चार्ज क्यू होगा ना, वो इलेक्ट्रॉन के चार्ज का इंटीग्रल मल्टीपल हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, निगेटिव हो सकता है, यानी कि Q equal to plus minus N E हो सकता है। जहाँ पर एन की वैल्यू वन होगी, टू होगी, थ्री एंड सो ऑन होगी, लेकिन एन की वैल्यू कभी भी फ्रैक्शन नहीं हो सकता, पॉइंट सेवन, पॉइंट थ्री थ्री नहीं हो सकता एंड सो ऑन, ये सारी वैल्यूज नहीं हो सकती। So this property is very important and there are two varieties of questions which can be asked based on this concept. Clear है? तो ध्यान देना, पहला तो ये पूछा सकता है <clears throat> कि अगर किसी बॉडी पर चार्ज गिवन है, आपसे कहेगा कितने इलेक्ट्रॉन कम या ज़्यादा हैं, तो N equal to Q upon E लगा दोगे। समझ में आ गई बात। यहाँ से हम एन फाइंड आउट करेंगे। और अगर यहाँ से हम बात करें, अगर क्यू पॉजिटिव है, इसका मतलब उतने इलेक्ट्रॉन्स की क्या होगी, लैक होगी, कमी होगी। और अगर क्यू निगेटिव है, इसका मतलब उतने इलेक्ट्रॉन्स एक्सेस में होंगे। एक तो ये क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पर। और दूसरा ये आता है कि यार किसी बॉडी पर ये चार्ज पॉसिबल है या नहीं है। तो अगर एन एक इंटीजर आता है, एन अगर एक इंटीजर आता है तो फिर वो चार्ज पॉसिबल होता है। क्या होता है? चार्ज पॉसिबल होता है। और अगर एन जो है नॉन इंटीजर आता है, इसका मतलब वो चार्ज not possible होता है। गॉट this बच्चों, क्लियर है? यहीं पर हम क्वेश्चन ले लेते हैं। तो हम लिखते हैं if a body has charge of one coulomb, how many electrons are there, how many electrons are there, कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो सो सिंपल, हम लोग क्या करते हैं बच्चों, यहाँ पर फार्मूला लगाते हैं N equal to Q upon E. Q की वैल्यू है वन कूलम तो वन रख दिया, ई की value one point six into ten power minus nineteen, इसको सिंप्लीफाई करते तो आ जाएगा six point two five into ten to power eighteen. और देखो ये चार्ज जो है पॉजिटिव नेचर का है, इसका मतलब इतने इलेक्ट्रॉन्स का क्या है, लैक है, यानी कि इतने इलेक्ट्रॉन इस पर से क्या है, जा चुके हैं। गॉट this बच्चों? तो ये आपको ध्यान देना, this is first property of charge. Okay, let us see about next properties of charge. अब हम अगली प्रॉपर्टीज ऑफ चार्ज की बात करने वाले हैं बच्चों, तो आइए देखते हैं। तो बच्चों ध्यान देंगे, सेकेंड क्वेश्चन ये आ सकता है कि may a body have may a body have a charge of 1 nanocoulomb? क्या किसी बॉडी पर 1 नैनो कूलम का चार्ज हो सकता है या नहीं हो सकता है? तो देखो बच्चों इसको कैसे करेंगे हम लोग, <clears throat> फिर से हम वही फार्मूला लगाएँगे, N equal to Q upon E. Q की जगह 1 नैनो कूलम यानी कि 1 into ten power minus nine coulomb हो गया, और अपान में ई की वैल्यू 1.6 into ten power minus nineteen coulomb. इसको सॉल्व करोगे, डेसिमल हटा करके ऊपर 10 लिख लिया, इंटू में 10 की पावर माइनस नाइन इंटू में 10 की पावर प्लस नाइनटीन और अपान 16 हो जाएगा। So what we get, N equal to मिल जाता है बच्चों। आप देखेंगे ये 9 पावर हट गई तो 10 की पावर 10 हुआ, 10 की पावर 10 से एक यहाँ ले लीजिए तो ये 100 हो गया, इंटू 10 की पावर 9 बचेगा और अपान 16। इससे डिवाइड करोगे तो ये आ जाएगा 6.25 into ten to the power nine. तो आप देख पा रहे हैं ये जो वैल्यू आ रही है 6.25 इंटू टेन पावर नाइन, ये इंटीजर है या नॉन इंटीजर है? तो प्यारे बच्चों ध्यान दो, दो पावर इधर लाओगे तो 625 हो गया, उसके आगे 7 जीरो और लगा दीजिए तो ये क्या है, इंटीजर है। मीन्स ये वैल्यू क्या है बच्चों, इंटीजर है। लास्ट में लिखेंगे hence this charge is possible, this charge is possible. इसका मतलब ये हुआ कि ये चार्ज क्या है, पॉसिबल है। Got this. तो ये दो तरह के वैरायटी के क्वेश्चंस क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज पर बेस्ड पूछे जाते हैं, जो कि मोस्ट कॉमन है, तो इनको अच्छे से आपको ध्यान में रखना है। Let's go ahead, property number 2 की बात करते हैं बच्चों, सेकेंड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। तो ध्यान देना, सेकेंड प्रॉपर्टी ये है कि charge is additive, charge is additive क्या है बच्चों, charge is additive, that is किसी भी बॉडी पर जो नेट चार्ज होता है ना, वो सम होता है उस चार्ज के। आई अगर यहाँ पर लिख दें तो I equal to one to N की बात करते हैं तो उसके सम के इक्वल होता है, यानी कि अलजेब्रिक सम लिया जाता है। कैसा लिया जाता है बच्चों, अलजेब्रिक सम लिया जाता है। ओके, और ये ध्यान रखना कि जो चार्ज है वो कैसी क्वांटिटी है, स्केलर है। कहने का मतलब है जैसे ये कोई बॉडी है, ढेर सारे चार्जेज यहाँ पर दिए गए, क्यू वन दिया गया, फिर माइनस क्यू टू दिया गया, फिर क्यू थ्री दिया गया, माइनस का क्यू फोर दिया गया, माइनस का क्यू फाइव दिया गया, क्यू सिक्स दिया गया। तो पूछा जाए नेट चार्ज कितना इस बॉडी पर, तो क्यू नेट हो जाएगा बच्चों Q one plus minus minus Q two plus Q three minus Q four minus नहीं बल्कि प्लस का क्यू फाइव प्लस का क्यू सिक्स, ये आ जाएगा इस बॉडी पर नेट चार्ज। गॉट दिस बच्चों, ये बात समझ में आ जाती है। I think it is clear to you all. So this is called as additive property of charge, इसे हम लोग एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ चार्ज कहते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं थर्ड प्रॉपर्टी पर बच्चों। थर्ड प्रॉपर्टी ये कहता है charge is conserved, charge is conserved That is, इसका मतलब ये होता है किसी भी बॉडी पर जो पहले चार्ज होता है, यानी कि Q initial equal to Q final, system पर पहले का जो चार्ज होता है वो कुछ एक्टिविटी के बाद भी उस सिस्टम के नेट चार्ज की क्या रहता है, इक्वल रहता है। So this is called as conservation of charge. Got this. Next property number 4 पर आते हैं बच्चों, ध्यान देना है प्रॉपर्टी नंबर 4। तो फोर्थ प्रॉपर्टी ये है बच्चों कि जो चार्ज है that is invariant. तो ध्यान देंगे बच्चों, charge is invariant, that is इसका मतलब होता है कि जो किसी बॉडी पर चार्ज रेस्ट पोजीशन में होगा वही अगर वो बॉडी मूव करने लगे तो भी वही चार्ज रहता है, यानी कि Q at rest is equal to Q in motion. So this is known as charge is invariant. Okay, next property, fifth property की बात कर लेता हूँ। इसमें क्या होता है बच्चों, the mass of charged body is different than, different than its actual mass because of transfer of electron, because of transfer of electrons. Electrons के ट्रांसफर के चलते ऐसा होता है। फॉर एग्जांपल मान लो हमने दो बॉडीज ले लिए हैं, एक बॉडी ए है और एक बॉडी बी है। इसका मास एक्चुअल मास एम ए है, इसका एक्चुअल मास एम बी है। <clears throat> Clear है। अब इनको अगर हम आपस में रब कराते हैं, अगर इनको हम आपस में रब करा देते हैं तो क्या होता है, किसी एक बॉडी से दूसरी बॉडी पर कुछ इलेक्ट्रॉन चले गए, मान लेते हैं दो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र हो गए। क्लियर है। तो इसका मास अब हो गया एम ए डैश और इसका मास हो गया एम बी डैश। तो what happens, since the mass of one electron equal to nine point one into ten power minus thirty one K G होता है बच्चों, और जो मास ऑफ प्रोटॉन है वो है one point six seven into ten power minus twenty seven K G. Clear है। तो जब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र होता है तो अपने साथ इतना मास लेकर के चलता है nine point one into ten power minus thirty one K G. दो इलेक्ट्रॉन जाएगा तो इसका ट्वाइस मास लेकर चलेगा, तीन इलेक्ट्रॉन जाएगा इसका थ्राइस मास लेकर चलेगा। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ से मास निकल गया तो ये मास कम हो गया <clears throat> और यहाँ पर मास बढ़ गया तो ये ज़्यादा हो गया। तो इस प्रकार हम कंक्लूड कर सकते हैं कि जो पॉजिटिवली चार्ज बॉडी का मास होगा M A dash, that will be, uh, less than that of actual mass, और जो बॉडी बी का मास हो गया निगेटिवली चार्ज बॉडी का, that will be greater than that of its actual mass, वो उसके एक्चुअल मास से क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। ऐसा क्यों हुआ? Because transfer of electron. Got this बच्चों? तो ये बात आपको समझ में आ जाती है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
बच्चों अब हम बात करने वाले हैं चार्जिंग ऑफ अ बॉडी। किसी बॉडी को हम चार्ज कैसे कर सकते हैं on the basis of this chapter. Okay बच्चों, तो let us see charging of a body. तो बच्चों अब हम बात कर रहे हैं चार्जिंग ऑफ अ बॉडी। ध्यान से सुनेंगे बच्चों, चार्जिंग ऑफ अ बॉडी। तो किसी भी बॉडी के चार्जिंग की जब हम बात करें या फिर इलेक्ट्रिफिकेशन कह सकते हैं, तो बच्चों ये दो तरीके से हम करा सकते हैं। एक तो आपका पहला है जिसे हम कहते हैं बाई फ्रिक्शन। क्या कह सकते हैं? बाई फ्रिक्शन। क्लियर है। और दूसरा हम कह सकते हैं बाई इंडक्शन। क्या कह सकते हो? By induction. क्लियर है बच्चों। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं बाई फ्रिक्शन। <laughs> जैसे एक बॉडी ए लिया मैंने और एक बॉडी बी लिया मैंने, अगर इनको आपस में रब कराते हैं, इनको आपस में अगर हम रब कराते हैं तो क्या होता है, किसी एक बॉडी से कुछ इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो जाते हैं जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन होते हैं। क्लियर है? Because the attraction of nucleus is very low in this case. तो सपोज दैट यहाँ से कुछ इलेक्ट्रॉन, सपोज that three electron निकल कर इधर चले गए, तो इस पर आ जाता प्लस थ्री चार्ज और इस पर आ जाता माइनस थ्री चार्ज। क्लियर है बच्चों? तो ये बॉडी पॉजिटिवली चार्ज हो गई, ये निगेटिवली चार्ज हो गई। तो this is known as charging by friction. इसे हम लोग क्या कहते हैं? फ्रिक्शन के द्वारा चार्जिंग कहते हैं। जिस बॉडी से इलेक्ट्रॉन निकलते हैं that become positively charge, और जिस पर इलेक्ट्रॉन पहुंचते हैं that becomes negatively charge. Okay, अब हम बात करते हैं इंडक्शन में क्या होता है बच्चों। इसमें जैसे कोई एक चार्ज बॉडी है आपके पास, suppose that this is positively charge body, और जब इसे हम किसी अनचार्ज बॉडी के पास लाकर रखते हैं, अनचार्ज बॉडी के पास रखते हैं, तो नियर एंड पे क्या होता है, opposite nature of charge produce हो जाता है स्वतः अपने आप, और farther side up same nature of charge produce हो जाता है। This is known as charging by induction. अब क्या करेंगे इस प्रोसेस में, अगर इस वाले को हम सपोज एट फार्दर एंड को हमने क्या कर दिया, अर्थ कर दिया, ग्राउंड कर दिया, अर्थ से कनेक्ट कर दिया, तो क्या होता है, ये पॉजिटिव चार्ज अर्थ को शिफ्ट हो जाते हैं। और अगर हम फिर इसे अब डिसकनेक्ट कर दें तो आप देखेंगे जो रिमेनिंग बॉडी होगी that becomes negatively charge, वो कैसी हो जाती है, निगेटिवली चार्ज हो जाती है। Got this? तो इस तरह से ये बॉडी इंडक्शन के थ्रू क्या हो गई, निगेटिवली चार्ज हो गई। यहीं पर एक बात और ध्यान देना, बाय फ्रिक्शन में जैसे मान लो एक बॉडी ये ए है और आइडेंटिकल बॉडी बी है, और इस पर चार्ज अगर क्यू वन है और ये बॉडी चार्जलेस है, और इनको अगर आपस में रब कर दिया जाए या कांटेक्ट में कर दिया जाए, इनको कांटेक्ट में ला दिया जाए एक दूसरे के, तो क्या होगा, इन पर चार्जेस बदल जाएंगे, यानी कि क्यू ए क्यू ए नहीं रहेगा, क्यू ए डैश हो जाएगा, और क्यू बी क्यू बी नहीं रहेगा बल्कि ये क्यू बी डैश हो जाएगा, और ये इन दोनों के मीन के बराबर आ जाता है, एवरेज के बराबर आ जाता है, यानी कि Q one plus Q two by two, इसका मतलब आ जाएगा Q plus zero by two that is Q by two. तो ये चार्जेज इन पर ट्रांसफर हो जाते हैं। So this is all about charging by friction and charging by induction. Got this? तो this is all about charging of a body by any of these two methods, either by friction और बाय इंडक्शन। तो इंडक्शन में क्या होता है, बॉडी को टच नहीं कराते हैं, पास में लाते हैं, ठीक है, नियर लाते हैं। तो सेम साइड यानी कि नियरर साइड पे क्या होता है, अपोजिट नेचर ऑफ चार्ज स्वतः प्रोड्यूस हो जाता है, और फार्दर साइड क्या होता है, same nature of charge produce होता है। और इसके आगे अब हम जिस तरह का चार्ज इस बॉडी पर रखना चाहते हैं वो हम यहाँ से कर सकते हैं। गॉट दिस स्टूडेंट्स? तो this is all about charging of a body. इस पर बेस भी क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। नाउ लेट्स गो अहेड, आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। अब हम बात करेंगे बच्चों कि Coulomb's law in ELECTROSTATICS क्या है, इसकी बात हम यहाँ पर करने वाले हैं। ओके बच्चों, तो let's see Coulomb's law in ELECTROSTATICS. Coulomb's law in ELECTROSTATICS. तो ध्यान देंगे बच्चों, Coulomb's law in ELECTROSTATICS क्या है। इसमें ये बताया गया बच्चों कि जैसे अगर कोई दो पॉइंट चार्जेज हैं Q1 और Q2, अगर ये एक दूसरे से आर डिस्टेंस पर प्लेस्ड हैं तो 100% इनके बीच एक इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्ट करने लगता है। क्या करने लगता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्ट करने लगता है। और ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है, इन दोनों को ज्वाइन करने लाइन के अलोंग ही लगता है। अगर ये सेम नेचर है तो बाहर की तरफ ऐड करेगा, और अगर अपोजिट नेचर है तो अंदर की तरफ ये फोर्स एक्ट करता है। इसे हम एफ ई लिख सकते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। तो ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है ये दो बातों पर डिपेंड करता है। एक तो ये होता है एफ जो है directly proportional to product of their charges, इनके चार्जेस के प्रोडक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। और दूसरा हम कह सकते हैं ये जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है ये उनके बीच की डिस्टेंस के स्क्वायर के रेसिप्रोकल होता है, यानी कि F E proportional to one upon R square. When we go to club these two, जब इन दोनों को हम क्लब करते हैं then we get F E proportional to Q one Q two upon R square. Okay बच्चों, और जब हम प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाते हैं, इक्वलिटी के साथ कोई एक कांस्टेंट के लाते हैं, क्लियर है, इसे हम स्मॉल के लिख रहा हूँ तो के आता है K Q one Q two upon R square. Clear है, इतने न्यूटन का इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्ट करता है। Got this.
बच्चों अब ध्यान देना है, यहाँ पर जो के है, इस के को हम कहते हैं, इसकी वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught, और इसकी भी वैल्यू होती है nine into ten power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर। जहाँ पर ये सिंबल क्या है, एप्सिलॉन not, ये सिंबल को हम पढ़ते हैं बच्चों एप्सिलॉन not या फिर एप्सिलॉन जीरो भी पढ़ा जाता है। क्लियर है? और इसे हम कहते क्या हैं, this is known as electrical permittivity of free space और एयर। ओके बच्चों, और इसकी जो वैल्यू है वो भी ध्यान रखना है। एप्सिलॉन not की वैल्यू होती है eight point eight five into ten power minus twelve coulomb square पर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। ये इसकी वैल्यू होती है एप्सिलॉन not की, और इस पूरे की वैल्यू होती है one upon four epsilon naught की this one. तो अगर हम देखें तो इस फार्मूले को हम अदर फॉर्म में भी यहाँ रिप्रेजेंट कर सकते हैं, यानी कि electrostatic force between two point charges F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. और इसे भी हम लिख सकते हैं फॉर न्यूमेरिकल पर्पज, इसकी जगह nine into ten to the power nine Q one Q two upon R square लिख लेते हैं। इतने न्यूटन का फोर्स ऐड करने लगता है दो पॉइंट चार्जेस के बीच में। क्लियर है बात बच्चों? Is that clear? तो ये बात आपको समझ में आ जाती है। <clears throat> This is all about Coulomb's law in ELECTROSTATICS। अब बात ये करनी है बच्चों, ध्यान देना है, ये जो हमारा फोर्स है एफ ई ना, एफ ई, इसे हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कहते हैं। ये बच्चों दो तरह का होता है, ये अट्रैक्टिव भी हो सकता है, रिपल्सिव भी हो सकता है। तो ध्यान देना है, ये अट्रैक्टिव कब होता है? जब अनलाइक चार्जेज होते हैं। कैसे होते हैं? अनलाइक चार्जेज। अनलाइक चार्जेज के लिए ये कैसा होता है? अट्रैक्टिव होता है। इसका मतलब Q1 Q2 जब लेस देन जीरो होते हैं, यानी कि Q1 Q2 का प्रोडक्ट जब निगेटिव होता है, इसका मतलब दोनों चार्जेज अपोजिट नेचर के होने चाहिए। अगर एक पॉजिटिव है तो दूसरा निगेटिव, अगर एक निगेटिव है तो दूसरा पॉजिटिव होना चाहिए, तब वो फोर्स कैसा होता है? अट्रैक्टिव नेचर का होता है। और ये रिपल्सिव हो सकता है तब जब लाइक फोर्स लाइक चार्जेज के बीच ये फोर्स एक्ट करता है। क्लियर है? लाइक चार्जेज, इसका मतलब Q1 Q2 का प्रोडक्ट जब ग्रेटर देन जीरो होता है that is positive होता है, समझ गए? और इसका मतलब that is negative होता है। यानी कि दोनों चार्जेज या तो पॉजिटिव हों या फिर निगेटिव हों, तो उनके बीच लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हमेशा रिपल्सिव नेचर का होता है, एक दूसरे को रिपेल करते हैं, धक्का मारते हैं। गॉट this? इतनी बात समझ आ गई बच्चों। अब यहीं पर हम बात कर लेते हैं कि सिमिलैरिटी और डिसिमिलैरिटी क्या है ग्रेविटेशनल फोर्स और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। बच्चों ध्यान देना, ग्रेविटेशनल फोर्स क्या होता है, G M one M two upon R square, ये होता है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है। और इसमें जी की वैल्यू होती थी six point six seven into ten power minus eleven newton metre square पर K G square, this much into M one M two upon R square. तो ये दोनों फोर्सेस में कुछ समानताएं होती हैं और कुछ भिन्नताएं होती हैं, क्लियर है। तो इसमें सिमिलैरिटी क्या है ध्यान देंगे एफ ई और एफ जी में। तो हम पहले सिमिलैरिटी की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, सिमिलैरिटी की, ओके। तो बच्चों ध्यान देना है, ये जो F E and F G है, F E and F G both are, both are central forces, both are central forces, दोनों ही सेंट्रल फोर्सेस होते हैं। इसका मतलब ये है दोनों ही उन दो पॉइंट मासेस या चार्जेस के सेंटर से पास होने वाली लाइन के अलोंग ही लगते हैं, ये सिमिलैरिटी हो जाती है, क्लियर है। Second point, both follow inverse square law, दोनों ही इनवर्स स्क्वायर लॉ को फॉलो करते हैं, दैट इज एफ ई ओ या फिर एफ जी ओ, दोनों ही proportional to one upon R square होते हैं, यानी कि डिस्टेंस के बढ़ने से घटते हैं और डिस्टेंस के घटने से क्या होते हैं, बढ़ते हैं। तो ये सिमिलैरिटी हो जाती है। Third point, both are conservative forces, both are conservative forces, दोनों ही कंजर्वेटिव फोर्सेस होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। ये सिमिलैरिटी में आ जाता है, किस में आ जाता है, सिमिलैरिटी में आ जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी डिसिमिलैरिटी क्या है, ठीक है, या इसे हम अनसिमिलैरिटी भी कह सकते हैं, ओके, अनसिमिलैरिटी। बच्चों ध्यान देना, अनसिमिलैरिटी क्या है, ध्यान देना है, ये जो एफ जी है ये हमेशा अट्रैक्टिव होता है, क्या होता है, अट्रैक्टिव होता है ऑलवेज, ओके बच्चों। जबकि एफ ई जो है ना, वो हमने बताया अभी आपको कि ये अट्रैक्टिव भी होता है और रिपल्सिव भी होता है, depending on the nature of charges. अगर लाइक नेचर चार्जेज हैं तो फिर रिपल्सिव होगा और अनलाइक नेचर ऑफ चार्जेज हैं तो फिर अट्रैक्टिव होता है। गॉट दिस बच्चों, ये बात समझ में आ जाती है। So this is all about Coulomb's law in ELECTROSTATICS and Newton's universal gravitational law. Clear है? तो दोनों में क्या सिमिलैरिटी है, क्या डिसिमिलैरिटी है, ये बात बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाती है। गॉट दिस? तो इस लेक्चर में इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में, इसके आगे कंटिन्यू करते हैं। Thank you for watching.